गुरुदेव समझाते गणपति क्या है, गणपति क्या है।
ecofriendly ganeshutsav क्यों और कैसे मनाएं? जानें पर्यावरण संरक्षण और कुदरत की मदद करने का अनूठा तरीका।
गणेश उत्सव मना रहे हैं, श्री गणेश की मूर्ति के साथ प्रथा बनाई, तो कैसा इंटेंशन था, मगर क्या हो जाता है, एक सदी बीती नहीं, आप लोगों से पूछोगे तो वो कहेंगे हमें अर्थ ही नहीं मालूम, मूर्त लानी है और नदी में डालकर आनी है। मगर उस वक्त कितने लोग गणपति बिठाते थे, आज कितने लोग बिठा रहे हैं, क्योंकि समय के साथ बदल जाता है, लोग फिर समझ नहीं पाते। अब इस प्रथा को रीडिज़ाइन किया जाए। अब नदियों का पानी एसिडिक होते जा रहा है, खतरा बढ़ते जा रहा है, क्योंकि हर बच्चा जब थोड़ा बड़ा होता है बोलता है मैं भी गणपति रखूंगा, मैं भी गणपति रखूंगा। बच्चे को तो आप डिटेल बताते नहीं हो कि अच्छा हम लाएंगे तो हम इकोलॉजिकल गणपति लेकर आते हैं, ecofriendly ऐसी गणपति लाते हैं ताकि वो पानी में गल जाए और पानी को एसिडिक तो न बनाए, क्योंकि नंबर तो बढ़ते जा रहा है। ये धीरे-धीरे होता है, इसलिए किसी को लगता ही नहीं है। सदियों के बाद क्या हो जाता है, सदियों के बाद इतना बढ़ जाता है कि लोग अब डर की वजह से उस प्रथा को बदल नहीं सकते, और नंबर बढ़ते जा रहा है तो जल दूषित होते जा रहा है, उसकी जो हानियां हैं धीरे-धीरे पूरे प्रकृति पर होते जाएगी। किसी को तो जागृत होकर लोगों को बताना होगा कि ये ecofriendly अगर करना ही है, तरीके ढूंढे जाए, या तो वो ड्यूरेबल हो जो आप डुबा कर वापस लेकर आए, वही गणपति आप लेकर जाएंगे। पर्पस क्या है वो सॉल्व होना चाहिए। 10 दिनों में साधना होनी चाहिए, 10 दिनों में प्रेम प्यार सभी लोगों का बढ़ना चाहिए, जो असली उद्देश्य है वो पूरा होना चाहिए। तो वो मूर्त वापस लेकर आओ, यानी आपका भी पर्पस सॉल्व हो और प्रकृति का, मदर नेचर, निसर्ग का पर्पस भी सॉल्व होना चाहिए। तो ये वापस से कोई रीथिंक करेगा तो ही सोच पाएगा, वरना बच्चा जिद कर रहा है चलो जाएंगे लेकर आएंगे, किसी एक बार भी विचार नहीं आएगा कि ये हम बढ़ोतरी करते जा रहे हैं, इसका अंत क्या होने वाला है। तो ecofriendly गणपतियाँ दिखने में उतनी खूबसूरत न लगे, मगर आपको पर्पस मालूम है तो आप कहोगे कि अभी हमें वो पर्पस सॉल्व करना है, वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
गणेश विसर्जन का रचनात्मक तरीका क्या है?
गणेश स्थापना कर रहे हैं तो क्या करना है, विसर्जन करना है तो किस चीज़ का विसर्जन करना है, ये बातें मालूम ही नहीं है। तो मूल बात होती नहीं, बाकी सब होता है, मूल बात नहीं होती है। बहुत अच्छी स्टार्ट होती है, बहुत धूम धड़ाका होता है, लोग विसर्जन करके आते हैं गणपति, सब अच्छा होता है, मगर सिर्फ अंत अच्छा नहीं होता। आपने सुना है अंत भला तो सब भला, और अंत ही भला नहीं है कि लोग तो मूर्तियां विसर्जित कर आ गए पानी में, दूसरे दिन क्या दिखाई दे रहा है नज़ारा, उधर चौपाटी पर मूर्तियां पड़ी हुई है, लहरें नीचे गई है और समुद्र के किनारे पर गणपति की टूटी फूटी मूर्तियां लोगों के पाँव के नीचे आ रही है। ये अंत, अंत का रूप कैसे लोग देखते हैं, जहां पर उन मूर्तियों की क्या हालत है जिनको इतने प्यार से रखा गया था, वापस से देखने का किसी ने कष्ट ही नहीं किया, कैसा अंत लाया। कुछ तो लोग सोचते कि ये मैं कर रहा हूं इसका अंत क्या आ रहा है, इसकी जगह पर क्या किया जा सकता था। पानी की किल्लत, बारिश की कमी, इतनी सारी कमियों के बावजूद भी कोई सोच ही नहीं रहा है रुककर। तो कुछ लोगों ने प्रयोग किए हैं कि गणपति को जिस मिट्टी से बनाया गया उसके अंदर बीज डाले गए, उसके अंदर बीज डालकर गणपति बनाई गई। अब सोचो क्या होगा, गणपति के विसर्जन के दिन उन्होंने क्या किया, उसको प्लांट की तरह गमले में रखा गया गणपति को, उसके ऊपर पानी डाला गया। अब क्या हो रहा है, वो मूर्ति मट्टी में विसर्जित हो गई और प्लांट्स आ गए। वो मट्टी खुद उस कुंडी के लिए फर्टिलाइजर बन गई, सॉइल बन गई, और जो बीज थे उसके अंदर डाले हुए, आरोपित किए हुए, वो बीज फलित हो गए। पर्सन रोज पानी डाल रहा है गणपति पर और प्लांट मिल गया। कैसी संभावनाएं हैं। खेत में अगर मूर्तियां आरोपित की गई, डाल दी गई, तो आपको वहां पर पेड़ दिखते हैं। अगले साल आप वहां की कैसी सीन देखते हो, गणपतियों का अंत कैसा हुआ। ऐसी सोच कोई रखे कि ये जो विसर्जित किया जाता है इसको ऐसे विसर्जित किया जाए ताकि आगे लोगों को वृक्ष मिले, पेड़ मिले, नेचर के साथ हो, इकोलॉजिकल हो। जब तक कोई सोचेगा नहीं, जब तक कोई नया विचार देगा नहीं, तब तक लोग उसी तरीके से करते रहेंगे और उल्टा और प्रदूषण बढ़ाते रहेंगे।
मगर क्या हो सकता है, कितनी ज़मीन में ये गणपति जाएंगे, कितनी ज़मीनों में पौधे बनेंगे, कितना कुछ हो सकता है। एक थॉट देने की बात है, विचार क्रांति, विचार नियम की क्रांति क्या है? लोगों को विचार चाहिए, एक नया तरीका मिले। तो कुछ लोग ये प्रयोग कर रहे हैं, अलग-अलग तरह से प्रयोग कर रहे हैं, कुछ उसमें नए प्रयोग जोड़ने हैं। ये सब हो गया अगर, तो अंत भी कितना सुंदर होगा, जिसका आनंद लोग ले रहे हैं, नवरात्रा मना रहे हैं, उसका अंत कितना सुंदर आएगा। ये सुंदर अंत लाने के लिए आपके सामने कुछ बातें रखी जा रही हैं। गणेश की मूर्ति लोग खेत में आरोपित करेंगे, आरोपण करेंगे उसका, जमीन का अंदर खड्डा खोदकर उसमें आरोपित करेंगे। फिर क्या हर मूर्ति से क्या मिलने वाला है? तो ये सब नई बातें हैं जो पहले लोगों को जचेगी नहीं, मगर कुछ लोगों का काम है शुरुआत करना। आपकी ये जिम्मेदारी आप समझ रहे हैं।
Sirshree द्वारा दिया गया यह संदेश Tejgyan का केवल परिचय मात्र है, Tejgyan नहीं। Tejgyan Sirshree महाआसमानी परम ज्ञान शिविर में प्रदान करते हैं। इसका असली आनंद आप शिविर में भाग लेकर ले सकते हैं। यह शिविर आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही अपने अभिप्राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं। Happy Thoughts Tejgyan और Sirshree Tejgyan चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।